Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Mathematics Aasaan Hai by Mahendra Sir. तो आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं 12th Commerce Mathematics paper 1 का chapter number 8, that is DifferentialEquation का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज। तो लास्ट वीडियो लेक्चर तक हमने एक्सरसाइज 8.1 एंड 8.2 तक कंप्लीट कर लिया था। तो आज मैं आपको एक्सरसाइज 8.3 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिखाने वाला हूँ। सो वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक वीडियो जरूर देखना। और अगर आपको complete वीडियो चाहिए entire syllabus of maths 1 and maths 2, तो वो मेरे प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप जा करके वहाँ से वीडियो वॉच कर सकते हो। एक्सरसाइज 8.3 में हम स्टडी करेंगे how to solve a DifferentialEquation by using the variable separable method. Variable separable method का मीनिंग क्या होता है, अगर x और y दो वेरिएबल है तो dx के साथ में x आना चाहिए और dy के साथ में y का फंक्शन आना चाहिए। वेरिएबल सेपरेट हो जाएगा, उसके बाद आप इंटीग्रेटिंग बोथ साइड कर सकते हो। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। सो देखो मैंने यहाँ पे लिखा है एक्सरसाइज 8.3 क्वेश्चन नंबर 1 का मैंने सेकंड क्वेश्चन को एज ए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया हुआ है। आपको दिया है d theta upon d t is equal to minus k into theta minus theta zero. तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है आइडेंटिफाई करना कि वेरिएबल क्या है। एक तो वेरिएबल देखो आपका थीटा है और दूसरा वेरिएबल जो है वो टी है, और जो k है वो कांस्टेंट है। जो थीटा ज़ीरो दिया है वो थीटा का पर्टिकुलर वैल्यू है, रियल वैल्यू है। तो यहाँ पर दो वेरिएबल है थीटा एंड टी, तो हम वेरिएबल को सेपरेट करेंगे। देखो मैं कैसे सेपरेट करता हूँ, आपको पता है d theta and d t ये दोनों भी न्यूमरेटर में चाहिए। तो डी थीटा तो न्यूमरेटर में है बट यहाँ पर डी टी डिनोमिनेटर में है। तो मैं थोड़ा इसे सिंप्लीफाई करूँगा। तो I will write ये डी थीटा, यहाँ पर देखो थीटा माइनस थीटा ज़ीरो है, तो थीटा माइनस थीटा ज़ीरो को मैं लेफ्ट साइड में लेकर के आऊँगा तो क्या हो जाएगा, अपॉन में जाएगा आपका ये, ये हो जाएगा देखो आपका upon theta minus theta zero हो जाएगा। This is equal to d t यहाँ पर डिवाइड है तो राइट साइड में आएगा तो मल्टीप्लाइड हो जाएगा, तो माइनस के इंटू देखो आपका डी टी हो गया। वेरिएबल सेपरेट हो गया because D theta के साथ में थीटा का फंक्शन आ गया। अब हम इसे इंटीग्रेट कर देंगे। So I will write here integrating, हाँ हम यहाँ पे लिखेंगे integrating both side. So integrating both side देखो यहाँ पर क्या आएगा आपका integration of d theta upon देखो theta minus theta zero and this is equal to integration of minus k into d t.
तो इसे इंटीग्रेट करते हैं, देखते हैं हमें क्या मिलता है यहाँ से। तो ये हो जाएगा देखो आपका इंटीग्रेशन ऑफ, मैं इसे one upon theta minus theta zero into d theta लिखता हूँ। माइनस के कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन के बाहर भी ले सकते हो आप, तो माइनस के बाहर हो गया, तो यहाँ पर इंटीग्रेशन वन देखो आपका डी टी बच रहा है। तो ये क्या हो जाएगा देखो इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन, आपको पता है कि वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग मॉड एक्स, तो सेम वे वन अपॉन यहाँ पे थीटा का फंक्शन है with respect to d theta, तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा, आप लिखोगे log of mod of theta minus theta zero, ये हो जाएगा। अपॉन हम क्या करते हैं, एक्चुअली वन अपॉन थीटा रहेगा तो वन अपॉन थीटा का डेरिवेटिव लॉग थीटा होगा with respect to theta, but one upon theta नहीं है, ये थीटा का फंक्शन है theta minus theta zero. So theta minus theta zero का जो डेरिवेटिव है विथ रेस्पेक्ट टू थीटा वो हमें डिवाइड करना होगा। सो थीटा का derivative with respect to theta one हो जाएगा और माइनस थीटा जीरो वो तो कांस्टेंट है, जीरो हो जाएगा, तो अपॉन वन लिखेंगे हम लोग यहाँ पे, and this is equal to minus k into integration of one into d t. तो वन का integration with respect to t आपको पता है क्या मिलेगा, टी मिलने वाला है। ये देखो माइनस के टी हो गया, तो आप यहाँ पे प्लस लिख सकते हो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, मैं इसे सी वन लिख देता हूँ, यहाँ तक क्लियर हो गया रहेगा। थोड़ा सा और मॉडिफाई कर दो तो ये हो जाएगा देखो आपका log of mod of theta minus theta zero and this is equal to minus k t और ये प्लस सी वन हो गया आपका। अब लेफ्ट हैंड साइड आपका लॉग के फॉर्म में है, ठीक है, तो हम इसे एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख सकते हैं। लॉग का जब आपको बेस नहीं दिया रहेगा तो बेस ई रहता है, नेचुरल बेस रहता है, आपको मालूम है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा देखो आपका theta minus theta zero equal to, ये ई जो है बेस है यहाँ पर चला जाएगा और राइट हैंड साइड का जो भी टर्म है वो पूरा पावर में चला जाएगा ई के, आपको रूल पता है, माइनस के टी प्लस देखो ये सी वन। तो ये रूल है, लॉग फॉर्म में रहेगा तो हम उसे एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख सकते हैं और अगर एक्सपोनेंशियल फॉर्म में रहेगा तो हम उसे लॉग फॉर्म में लिख सकते हैं। थोड़ा और मैं इसे मॉडिफाई करता हूँ, ये हो जाएगा theta minus theta zero equal to, power को स्प्लिट कर दो तो ये हो जाएगा e raise to minus k t into देखो e raise to c one, समझा रहेगा आपको, प्लस रहेगा तो मल्टीप्लिकेशन हो जाता है। Rule of indices, a raise to m plus n is equal to a raise to m into a raise to n, वो रूल मैंने यूज़ किया है। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, theta minus theta zero is equal to e raise to minus k t into e raise to c one, e raise to c one constant है तो आप उसे कोई दूसरा कांस्टेंट यानी कि सी भी लिख सकते हो, तो मैंने इसे सी लिख दिया। So theta minus theta zero is equal to e raise to minus k t into c, ये आपका फाइनल आंसर है। तो ये देखो हमने सॉल्व कर दिया, this is the final answer. Okay, सो क्वेश्चन नंबर जो सेकंड था वो कंप्लीट हो गया आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ। नाउ सी क्वेश्चन नंबर 2 का देखो मैंने सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया हुआ है। आपको दिया है x plus one into d y by d x minus one is equal to two into e raise to minus y. तो यहाँ पे लिखा है when y equal to zero x equal to one. तो हमें क्या करना है, जो Differential Equation है उसका सॉल्यूशन निकालना है at the given value of x equal to one and y equal to zero. तो पहले हम इसे वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में लिखते हैं। तो गिवन, अ, इक्वेशन से मैं देखो स्टार्ट करता हूँ, जो भी आपको Differential Equation दिया है। तो Differential Equation आपको दिया है x प्लस वन इंटू देखो ये d y by d x है, यहाँ पर माइनस वन है तो मैं माइनस वन को शिफ्ट कर लेता हूँ राइट हैंड साइड में, तो ये हो जाएगा देखो आपका two e raise to minus y plus one हो जाएगा। अब हम ट्राई करेंगे वेरिएबल को सेपरेट करने का। तो डी वाई के साथ में y का फंक्शन आना चाहिए और x के साथ में डी एक्स का फंक्शन आना चाहिए। सो मैं क्या करता हूँ देखो यहाँ पर, यहाँ पर आपका dy है तो dy तो यहाँ पर ही रहेगा, two e raise to minus y plus one है तो ये पूरे टर्म्स को ना मैं यहाँ पे शिफ्ट कर लेता हूँ लेफ्ट हैंड साइड में। तो ये हो जाएगा आपका अपॉन में आ जाएगा two e raise to minus y, ये देखो आपका प्लस वन, यहाँ पर देखो लिखा है डी एक्स और ये एक्स प्लस वन है, तो डी एक्स जब राइट साइड में शिफ्ट होगा तो वो जाएगा न्यूमरेटर में और ये एक्स प्लस वन आ जाएगा देखो आपका डिनोमिनेटर में, दिस वे। तो यहाँ से आपका वेरिएबल सेपरेट हो जाएगा। अब ये देखो आपका वेरिएबल सेपरेट हो गया, वेरिएबल सेपरेट हो गया तो हम इसे इंटीग्रेट कर सकते हैं। So I will write here integrating, हाँ हम देखो यहाँ पे लिखेंगे इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, तो लिख दो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। तो ये हो जाएगा आपका integration of one upon two e raise to minus y plus one into देखो d y, this is equal to integration of one upon x plus one into d x. दोनों साइड इंटीग्रेट किया, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड का इंटीग्रेशन हमें मिल जाएगा। देखो मैं क्या करता हूँ, ये हो जाएगा आपका इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन देखो यहाँ पर दिया है two e raise to minus y है, तो मैं इसे देखो ऐसे भी लिख सकता हूँ ना, two upon e raise to y, because power negative है तो अपॉन में जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा। तो two into e raise to minus y को हमने लिखा है two upon e raise to y, और ये देखो plus one as it is रहेगा, यहाँ पर डी वाई है, this is equal to integration of one upon x plus one into d x. अब ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो आप, तो ये हो जाएगा integration of one upon, cross multiply करोगे तो आपको मिलेगा two plus e raise to y upon देखो ये e raise to y into d y is equal to integration of one upon x plus one into d x as it is रहेगा आपका। ये ई रेज टू वाई जाएगा न्यूमरेटर में, तो e raise to y upon देखो यहाँ पे two plus e raise to y into d y is equal to integration of one upon x plus one into d x as it is रहेगा।
अब इसका इंटीग्रेशन निकाल सकते हो आप, बिकॉज इसका एग्जैक्ट डेरिवेटिव देखो यहाँ पे प्रेजेंट है। टू का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा और ई रेस टू वाई का derivative e raise to y, यानी कि एग्जैक्ट इसका डेरिवेटिव यहाँ पर प्रेजेंट है। तो उसका फॉर्मूला हमारे पास है, तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा log of mod of two plus e raise to y and this is equal to integration of one upon x plus one. तो x प्लस वन का एग्जैक्ट डेरिवेटिव वन होता है जो कि यहाँ पर प्रेजेंट है, तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा log of mod of x plus one और आप लिखोगे यहाँ पर plus c constant of integration. कौन सा फॉर्मूला दोनों में यूज़ किया है, देखो यहाँ पर since integration of f dash of x upon f of x into d x is equal to होता है log of mod of f of x plus, ये फॉर्मूला हमने यहाँ पर यूज़ किया है। थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ मॉड को निकाल सकते हो, कोई इशू नहीं है, two plus e raise to y is equal to, इसे हम लिख सकते हैं देखो log of x plus one plus c है ना, तो मैं देखो इसे लिख सकता हूँ plus log of c one, ऐसे लिख सकता हूँ एनी कांस्टेंट। तो c any constant of integration है that can be replaced by some other constant, suppose log c one. So देखो इससे बेनिफिट क्या होगा आपका, ये log of two plus e raise to y as it is रहेगा और यहाँ पर आप लॉग का प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हो। Log of a plus log of b is log a into b हो जाता है, तो ये देखो आपका लॉग कॉमन हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका सी वन इंटू देखो यहाँ पर एक्स प्लस वन। अब बोथ साइड हम लॉग को कंपेयर कर सकते हैं, तो लॉग लॉग बोथ साइड जाएगा तो आपका बचेगा क्या यहाँ पे two plus e raise to y is equal to, यहाँ पे लिखेंगे हम c one into x plus one. तो ये आपका जो है रिक्वायर्ड DifferentialEquation हो गया। मैं इसे देता हूँ इक्वेशन नंबर वन। पर क्वेश्चन क्या पूछा है, find the solution of the given differential equation when x equal to one y equal to zero. तो आई विल राइट हियर, हम यहाँ पे लिखेंगे when x equal to one y equal to zero, substitute कर दो तो ये हो जाएगा आपका two plus e raise to y का वैल्यू जीरो है is equal to c one into x का वैल्यू वन है, सो वन प्लस वन सॉल्व कर दो तो ये हो जाएगा two plus e raise to zero, anything raise to zero is one is equal to c one into one plus one, ये देखो टू हो जाएगा। सो टू प्लस वन कितना आएगा, three equal to c one into two. तो आपको देखो यहाँ से सी वन का वैल्यू कितना मिल जाएगा, थ्री बाई टू। इसे हम बोलते हैं पर्टिकुलर सॉल्यूशन। जब भी आपको एक्स और वाई दिया रहेगा तो वहाँ से आपको जो कांस्टेंट है सी सी वन जो भी है वो मिल जाएगा, that is called as the particular solution. तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, सी वन का वैल्यू थ्री बाई टू आप इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो। तो हम यहाँ पे लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, ये two plus e raise to y as it is रहेगा, this is equal to c one का वैल्यू कितना मिला है थ्री बाई टू इंटू देखो यहाँ पर x plus one this way.
आपने इतना लिखा तो भी करेक्ट है, आप टू को यहाँ पर ला करके इंटू भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो एक यहाँ पर two into two plus e raise to y this is equal to three into x plus one. अगर आपने इसके बाद ब्रैकेट ओपन किया तो भी चलेगा, नहीं ओपन किया तो भी चलेगा। ये आपका फाइनल आंसर है, सम सॉल्व हो गया। फाइनल सिंप्लीफिकेशन कहाँ पे स्टॉप करना है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका स्टेप्स करेक्ट होना चाहिए। अगर आपका सॉल्यूशन करेक्ट है स्टेप बाय स्टेप तो फाइनल स्टेप आप यहाँ तक लिखो या यहाँ तक लिखो, उससे कुछ मैटर नहीं करता है। आप ब्रैकेट ओपन करोगे तो भी चलेगा, नहीं ओपन करोगे तो भी चलेगा। तो ये हमारा फाइनल आंसर है, सम सॉल्व हो गया। नाउ सी क्वेश्चन नंबर टू का देखो थर्ड सब क्वेश्चन हमने यहाँ पे लिया हुआ है। क्वेश्चन है y into one plus log x into d x upon d y and then यहाँ पे लिखा है minus x into log x equal to zero when x equal to e and y equal to e square. तो यहाँ पर भी हमें पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना है Differential Equation का। तो सबसे पहले आपको वेरिएबल यहाँ पर सेपरेट करना होगा, यानी कि dx के साथ में x के फंक्शन को लेना है और dy के साथ में हमें y के फंक्शन को लेना है। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पे। तो राइट द सॉल्यूशन हियर, ठीक है। तो पहले आप वेरिएबल सेपरेट कर लो। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, y into one plus यहाँ पर देखो log x है into d x upon d y minus x log x को शिफ्ट करो राइट हैंड साइड में, तो ये हो जाएगा देखो आपका plus x into log x, ठीक है। शिफ्ट किया हमने। अब वेरिएबल को सेपरेट करना ईजी होगा। देखो यहाँ पर dx न्यूमरेटर में है तो ये dy को वहाँ पे शिफ्ट करना होगा हमें, तो ये क्या हो जाएगा देखो आपका वन प्लस लॉग एक्स मैं ऐसे ही रखता हूँ इंटू यहाँ पर x log x है तो वो यहाँ पर आकर के देखो डिवाइड हो जाएगा upon x into log x is equal to, और यहाँ पर इंटू डी एक्स भी है, ये आपका एज इट इज़ रहेगा इज इक्वल टू, ये देखो यहाँ पे dy है तो dy को वहाँ पे शिफ्ट करोगे ये देखो dy हो जाएगा, न्यूमरेटर में जाएगा, और यहाँ पर देखो y है तो y को वहाँ पर शिफ्ट कर दो तो ये आपका देखो अपॉन y आ जाएगा। वेरिएबल सेपरेट हो गया आपका, dy के साथ में y का फंक्शन हो गया और dx के साथ में x का फंक्शन हो गया। Always remember dx and dy always numerator में रहता है, ये आपको ध्यान में रखना है। एक बार आपका वेरिएबल सेपरेट हो गया तो आप इसे इंटीग्रेट कर सकते हो। So I will write here integrating, हम देखो यहाँ पे लिखेंगे इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, तो ये हो जाएगा आपका integration of one plus log x और यहाँ पे डिवाइड बाय क्या है x into log x d x is equal to, ये हो जाएगा आपका integration of one upon y into d y. अब हम इसे सेपरेट कर देते हैं तो इंटीग्रेशन इजी हो जाएगा आपको। सो देखो मैं क्या लिखता हूँ, ये हो जाएगा आपका इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन देखो यहाँ पर x into log x और आप लिख सकते हो यहाँ पे डी एक्स, फिर प्लस देखो यहाँ पर इंटीग्रेशन ऑफ, मैं सेपरेट कर दे रहा हूँ, ठीक है, log x अपॉन है यहाँ पर x into log x into d x and this is equal to क्या है integration of one upon y d y, तो एज इट इज रहेगा।
सो देखते हैं यहाँ पे क्या आता है। This I can write integration of, मैं देखो इसे ऐसे भी लिख सकता हूँ ना, one upon x whole upon मैं लॉग एक्स भी लिख सकता हूँ, कोई इशू नहीं है, क्योंकि one upon x the whole log x तो one upon x log x ही आएगा। प्लस देखो यहाँ पर ये log x log x cancel हो जाएगा, तो integration of one upon x into d x बच रहा है, दिस इज इक्वल टू यहाँ पर है integration of one upon y into d y. अब इंटीग्रेशन हम बोथ साइड का ईजिली निकाल सकते हैं। देखो log x का एग्जैक्ट डेरिवेटिव न्यूमरेटर में प्रेजेंट है one upon x, so this is of the type integration of f dash x upon f of x d x, और उसका इंटीग्रेशन होता है log of mod of f of x, तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा log of mod of f of x means denominator, ठीक है। देन प्लस देखो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन पता है आपको, ये होता है log of mod of x is equal to one upon y का इंटीग्रेशन पता है, ये होता है log of mod of y, और यहाँ पे लिख दो आप plus c one, constant of integration, c one लिखो, सी लिखो, के लिखो, कुछ फर्क नहीं पड़ता उससे, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन है वो। मॉड को आप निकाल भी सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। तो ये देखो क्या हो जाएगा आपका लॉग ऑफ, प्रॉपर्टी यूज़ करता हूँ मैं लॉग का, तो यहाँ पर देखो एडिशन है तो वो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। तो आप क्या लिखोगे, लॉग ऑफ मॉड ऑफ, ये हो जाएगा देखो आपका लॉग एक्स इंटू यहाँ पे क्या आएगा आपका एक्स आएगा ना, because log of this plus log of this, तो लॉग ऑफ कॉमन हो गया और ये दोनों मल्टीप्लाइड हो गया, ठीक है। Mod this is equal to ये आपका देखो है log y plus c one को ना मैं देखो लॉग सी भी लिख सकता हूँ ना, कोई इशू नहीं है, because c one is the constant of integration, तो हमने उसे अनदर कांस्टेंट से रिप्लेस कर दिया लॉग सी से, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप यहाँ पे मेंशन भी कर सकते हो, वेयर आप लिख सकते हो c one is equal to log c mention कर सकते हो, और आप यहाँ पे फॉर्मूला भी मेंशन कर सकते हो कौन सा फॉर्मूला हमने यूज़ किया है। ओके, अब देखो ये हो जाएगा आपका लॉग ऑफ मॉड आप निकाल सकते हो, कोई इशू नहीं है, लॉग ऑफ ये लॉग एक्स इंटू देखो यहाँ पर x and this is equal to, यहाँ पर भी लॉग का प्रॉपर्टी यूज हो जाएगा, लॉग ऑफ एडिशन है तो ये हो जाएगा आपका मल्टीप्लिकेशन। बोथ साइड कंपेयर करेंगे तो ये लॉग ये लॉग चला जाएगा और आपको बच क्या रहा है x into log x is equal to यहाँ पर बच रहा है हमारा सी वाई। इसे मैं दे देता हूँ इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। ये तो आपका जनरल सॉल्यूशन हो गया of the differential equation. General solution मतलब कि सी का वैल्यू हमें पता नहीं है। अब हम फाइंड आउट करेंगे particular solution because x and y का वैल्यू दिया हुआ है। तो मैं देखो यहाँ पे लिखता हूँ, so I will write here when कितना दिया है, x का वैल्यू ई दिया है क्वेश्चन में और आपको y का वैल्यू दिया है देखो यहाँ पर ई स्क्वायर।
तो x का वैल्यू पुट करो यहाँ पर, तो ये हो जाएगा e और ये हो जाएगा आपका log e and this is equal to c into e square का वैल्यू, y का वैल्यू कितना है e square. So this I can write e into log e का वैल्यू 1 होता है, ध्यान में रखो log e is always 1। So this is equal to ये c into e square as it is रहेगा। यहाँ से आपको c का वैल्यू मिलेगा, तो ये हो जाएगा e अपॉन ई स्क्वायर, यहाँ पर लेकर के आ जाओ and this is equal to c। Cancel करोगे तो आपको देखो c का वैल्यू कितना मिल जाएगा, 1 बाय ई मिल जाएगा। अब जो c का वैल्यू 1 बाय ई मिला है उसे हम कहाँ पर पुट करेंगे, इक्वेशन नंबर 1 में, तो आपका फाइनल आंसर रहेगा। तो मैं यहाँ पे देखो लिखता हूँ put c equal to 1 by e in equation number 1। तो पुट करो तो ये हो जाएगा देखो आपका x into log x and this is equal to c का वैल्यू 1 बाय ई इंटू वाई। तो ये हमारा फाइनल आंसर है, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ मॉडिफाई करने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो यहाँ पे लिख दो which is the required solution. तो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हो which is the required, which is the required solution, which is the required solution. So हमने ये जो थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 2 का, उसे भी सॉल्व कर दिया है। देखो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने लिया है क्वेश्चन नंबर 2 के फोर्थ सब क्वेश्चन को। यहाँ पर आपको दिया है d y upon d x is equal to four x plus y plus one, ठीक है, when y equal to one and x equal to zero. तो यहाँ पर आपको Differential Equation दिया है, उसका सॉल्यूशन आपको फाइंड आउट करना है। तो आपको पता है हम एक्सरसाइज 8.3 में स्टडी कर रहे हैं solution of a Differential Equation by variable separable method. तो यहाँ पर देखो dy और dx है, ठीक है, दो वेरिएबल x एंड y, तो हम डायरेक्ट वेरिएबल को सेपरेट नहीं कर सकते हैं बिकॉज आप x एंड y यानी कि dy के साथ में y का टर्म एंड dx के साथ में x का टर्म यहाँ पर डायरेक्ट तो नहीं आएगा, पॉसिबल नहीं है, हम ऐसा शिफ्ट करके यहाँ पर हम वेरिएबल को सेपरेट नहीं कर सकते। तो ये टाइप के क्वेश्चन में वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में लाने के लिए हमें सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज़ करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, ये देखो जो एंटायर टर्म है ना उसे मैं t पुट कर सकता हूँ। t ले लो, u ले लो, v ले लो, कोई भी वेरिएबल ले लो, फ़र्क नहीं पड़ता है। तो मैं देखो यहाँ पे लिखता हूँ, so I will write here put four x plus y plus one is equal to मैं v ले लेता हूँ, ठीक है, जो गिवन थिंग है क्वेश्चन में उसे मैं इक्वेशन नंबर 1 ले लेता हूँ। तो जब भी हम सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज़ करेंगे Differential Equation में तो हम उसे डिफरेंशिएट करके वहाँ से d y by d x निकालते हैं। तो आई विल राइट हियर, हम देखो यहाँ पे लिखेंगे डिफरेंशिएटिंग, हाँ, differentiating both side with respect to x आएगा बिकॉज हमें d y by d x निकालना है। तो फोर एक्स का डेरिवेटिव 4 आएगा प्लस वाई का डेरिवेटिव आपको मालूम है d y by d x आएगा प्लस 1 का डेरिवेटिव 0 और वी का derivative with respect to x, तो आपको यहाँ से d v upon d x लिखना होगा। तो हमें क्या मिल रहा है देखो यहाँ से d y upon d x is equal to d v upon d x plus four को वहाँ पर शिफ्ट कर दो तो ये देखो आपका माइनस फोर हो जाएगा।
अब ये जो आपको d y by d x का वैल्यू मिला है इक्वेशन नंबर टू में, आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो। तो आप यहाँ पे लिखोगे देयरफॉर फ्रॉम, हम लिखते हैं from equation number one and two. Equation number one हमने क्वेश्चन लिया हुआ है, d y by d x को रिप्लेस करके वहाँ पे क्या लिखोगे, d v by d x minus four. तो मैं देखो यहाँ पे लिखता हूँ d v upon d x minus four, this is equal to, यहाँ पर क्या आपको बच रहा है four x plus y plus one, यानी ये पूरे को तो मैंने v लिया हुआ है, तो यहाँ पर मैं देखो v को सब्सटीट्यूट कर दूंगा। अब ये आपका इक्वेशन सिंपल हो जाएगा। अब इसे हम वेरिएबल सेपरेट कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, d v upon d x को हम यहाँ पर रखेंगे, माइनस फोर को शिफ्ट करोगे वहाँ पर तो ये देखो आपका v plus four हो जाएगा। अब वेरिएबल इजीली सेपरेट हो सकता है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर देखो dv है न्यूमरेटर में, तो जो राइट हैंड साइड में v का फंक्शन है उसे मैं लेफ्ट हैंड साइड में लेकर के आऊँगा। तो v plus four यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में है, तो यहाँ पर आकर के देखो डिवीजन में हो जाएगा आपका ये v plus four is equal to, यहाँ पे कुछ भी नहीं मतलब वन बचा, तो आप यहाँ पे वन भी लिख सकते हो, इन टू डी एक्स को वहाँ पे शिफ्ट करोगे तो देखो आपका ये इन टू डी एक्स हो जाएगा। तो dv के साथ में v का फंक्शन आ गया है और ये dx आपका सेपरेट हो गया है। अब इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए मेथड आपको पता है, integrating both side with respect to x. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, तो write down integrating both side. तो ये हो जाएगा आपका इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन देखो v plus four into d v is equal to integration of one into d x. अगर आप वन अपॉन वी प्लस, अगर आप v प्लस फोर का डेरिवेटिव निकालोगे तो v प्लस फोर का derivative with respect to v पता है आपको वन आएगा, क्योंकि v का derivative with respect to v one आता है और फोर का तो ज़ीरो हो जाता है। तो इसका एग्जैक्ट डेरिवेटिव देखो यहाँ पर प्रेजेंट है, तो इसका इंटीग्रेशन डायरेक्ट हो जाएगा log of mod of v plus four हो जाएगा, this is equal to one का integration with respect to x पता है आपको x होता है, और यहाँ पे आप लिख दो plus c one constant of integration. कौन सा फॉर्मूला यूज़ किया है, since integration of f dash of x upon f of x into d x is equal to होता है log of mod of f of x plus c. ये फॉर्मूला मैंने यहाँ पर फर्स्ट इंटीग्रल में अप्लाई किया है। तो फर्दर मैं इसे सिंप्लीफाई करता हूँ, तो ये हो जाएगा देखो आपका लॉग ऑफ मॉड ऑफ, ठीक है, v हमने क्या लिया था, देखो हमने यहाँ पे अज्यूम किया था four x plus y plus one equal to v, तो अब मैं v को रिप्लेस कर दूंगा तो ये हो जाएगा आपका log of four x plus y plus one, और ये प्लस फोर तो देखो आपका ऐसे ही रहने वाला है, और इज इक्वल टू ये क्या आएगा आपका x प्लस सी। थोड़ा और सिंप्लीफाई होगा ये, तो ये हो जाएगा log of mod of four x plus y plus four plus one देखो फाइव हो जाएगा is equal to x plus c. तो ये हमारा जनरल सॉल्यूशन आ गया, ठीक है, बट हमें निकालना है पर्टिकुलर सॉल्यूशन। इसे आप दे सकते हो equation number three, because equation number one and two already यहाँ पर है।
अब हमें क्या दिया है क्वेश्चन में, y का वैल्यू वन, x का वैल्यू ज़ीरो। मैं देखो लिखता हूँ यहाँ पर when y equal to one, x equal to zero आपको दिया है। तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो आप इसे, देखते हैं क्या मिलता है। तो ये हो जाएगा आपका log of mod of four, y x का वैल्यू ज़ीरो है तो फोर इंटू ज़ीरो देखो आपका ज़ीरो हो जाएगा, प्लस y का वैल्यू वन है तो वन लिख दो, और ये plus five is equal to x का वैल्यू ज़ीरो है और ये देखो प्लस सी। तो क्या मिलेगा आपको यहाँ से, ये हो जाएगा log of mod of five plus one six हो जाएगा, and this is equal to zero plus c मतलब सी हो गया। देयरफॉर सी का वैल्यू कितना मिला आपको, लॉग सिक्स मिला। मॉड को निकाल सकते हो आप बिकॉज ये पॉजिटिव है सिक्स वैल्यू। तो सी का वैल्यू जो लॉग सिक्स है ना, इसे आप पुट कर दो इक्वेशन नंबर थ्री में, तो आपको पर्टिकुलर सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे देखो लिख देता हूँ put c equal to log six in equation number three, तो आपको पर्टिकुलर सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो ये हो जाएगा देखो आपका लॉग ऑफ मॉड निकाल सकते हो, this is four x plus y, और यहाँ पर देखो ये प्लस फाइव है, दिस इज इक्वल टू ये हो गया आपका x प्लस सी का वैल्यू कितना मिला है, देखो यहाँ पर आपको लॉग सिक्स मिला हुआ है। थोड़ा और आप इसे मॉडिफाई कर सकते हो। So this I can write log of four x plus y plus five, log six को यहाँ पे शिफ्ट कर लो तो देखो minus log six equal to x बचेगा। तो लेफ्ट हैंड साइड में लॉग का प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं हम लोग, सब्ट्रैक्शन है तो वो डिवीजन हो जाएगा। So I will write here log of bracket में देखो four x plus y plus five divide by क्या आएगा, सिक्स आएगा, and this is equal to x. तो ये आपका फाइनल आंसर है। So this is the particular solution of the given differential equation. तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर Board Exam में आएगा तो आइदर ये थ्री मार्क्स या तो फिर फोर मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। सो आई होप आपको ये अंडरस्टैंड हो गया रहेगा। So my dear student, through this video lecture हमने Differential Equation का एक्सरसाइज 8.3 का जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उसे सॉल्व कर दिया है। सो आई होप आज का ये वीडियो लेक्चर आपको अंडरस्टैंड हुआ रहेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा इसे लाइक जरूर करना, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कर देना, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, सो that मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो बनाऊंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। So thanks for being with me, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।